हेलो स्टुडेंट्स हम चलिए जीए स्कोप पढ़ने के इस नहीं तरीक को आगे बढ़ाते हैं आपने दिलिप सिंग रहना के बारे में तो सुने होगा दा ग्रेट खली जो डबलु डबलुई में फाइट करते हैं नेक्स्ट सूचना का धिकार यानी राइट टू इन्फोर्मेशन आल्टी आई यह भारत में 12 अक्टूबर 2005 में आया आल्टी आई सबसे पहले देश स्वीडन में आया था स्वीडन की राजधानी स्टोक हॉम और मुद्रा इसकी क्रोनर है यह सन 1766 में आया स्वीडन में और आर्टी आई सरप्रतम तमिलनाडू राजधे में आया सन 1997 में और बाद में गोवा राजधे में भी लागू किया गया और पूरे भारत वर्स में 12 अक्टूबर 2005 को अलफरेड नोबेल जो स्वीडन के ही थे अलफरेड नोबेल ने डाइनमाइट का अविश्कार किया था और डाइनमाइट जो बनता है वह नाइट्रो गलिसरिन से बनता है अल्फृेड नॉबेल के नाम पर ही नॉबिल प्रॉशकार दिया जाता है इसकी सुरुवात सन 1901 यस्वी में की गई थी यह 10 दिसंबर परते एक वर्ष दिया जाता है और नॉबिल प्रॉशकार के जब सुरुवात हुई थी यह 5-6 तरों में दिया जाता है और अर्थ सास्तर में यह सन 1979 इसी से प्रारम हुआ 10 दिसंबर को मानवादिकार भी दिवस मनाया जाता है यह इसकी गोशना UN नों ने की थी मानवादिकार दिवस की 1948 में और सांती का जो नोबिल पुरुसकार है वे है नौर्वे में दिया जाता है नेक्स्ट दोस्तों दोबार का फिजिक्स का नोबिल पुरुसकार जोन बार्डिन को दिया गया पहला ट्रांजिस्टर के लिए सन 1956 में दूसरा तिचा लखता का सिध्धान तिनों ने दिया सन 1972 इस्वी में 1956 में LIC की स्थापना हुई और 1972 में GIC की स्थापना हुई दोबार का नोबिल पुरुसकार मेडम क्यूरी को भी मिला सन 1903 और 1911 में 1903 में जो मिला वेरेडियो अक्टिवता का सिध्धान और दूसरा ड्रेडियम 1911 में सबसे अधिक आयू में जो नोबिल पुरुसकार जीता वो रेमन डेविस जूनियर इनकी उमर 88 वर्स और याद रखे दोस्तों सबसे कम आयू में जो जीता है वो है अभी मलाला यूसुफ जई तो यह दूसरे नमबर पहले लोरेंस ब्रिग्स यह दूसरे नमबर पर है सबसे कम उमर में नोबिल पुरुसकार जीतने वाली मलाला यूसुफ जई पाकिस्तान की विस की पर्थम मिस वर्ड कर्ष्टिन जो जिनने की की भी बुलाया जाता है स्विडन की है सन 1951 में इन्होंने जीता पर्थम भारत की जो मिस वल्ड रही वो रिता फारिया सन 1966 एस्वि में और जो भारत की मिस वल्ड रही एशरय रये डायना हैडन युकता मुखी और प्रियंका चोपडा यह 2020 में बनी थी प्रियंका चोपड़ा और मिस यूनिवर्स जो लारा दत्ता यह भी 2020 में ही बनी थी मिस एसिया दिया सर्मा बनी थी यह भी 2020 में ही बनी थी 1951 में पंचवर्षिय योजना का गठन किया गया था और वित आयोग का भी गठन 1990 में किया गया 1911 में उन्हों वियने सूची समीधान में जोड़ी गई आप दोस्तों इसका स्क्रीन सोट ले लिजे धन्यवाद